कि आगे मूव करने की कोशिश करते हैं कुश्चन नमबर टेन कुश्चन नमबर टेन यह है आपका बियर लैमबर्ट लाउ से कुश्चन आप लोग इसको सॉल्व करते रहेगा मैं आपके सल्वीशन बता रहता हुँ तो क्या करना था अप्जॉप्शन इस उकल टू एपसाइलन सी एल ठीक है कॉंसेंट्रेशन सी निकाला है इस एप्जॉप्शन अपॉन्ड़ इंटू एल एप्जॉप्शन है जीलो पॉर्ट्रीवन और यह है 62 यह है 6200 और 6200 एप्जॉप्शन के बारे में यह मोलर उस केस में है नाव माइक्रो मोलर में इन्होंने पूछा हुआ है तो में कॉंसेंट्रेशन बताना है तब इसको सॉल करोगे आप तो कुछ इस तरीके से लिख सकते हूँ यह वैल्यू वं थी वन ही दिया हुआ इन्होंने पाथ लेंद वन सिंटीमेटर दिया हुआ ग्रेट तो यह क्या करिएगा 31 करेंगे तो 100 नीचे 62 इन्टू 10 टू पावर फूर इस तरीके से करेंगे यह दो बार कटेगा यह उपर जाएगा यह उपर जाएगा 10 टू पाव माइनस फूर आएगा और इसके बाद 1 अपॉन टू अब इसको सॉल करिए 100 हंडेड का मल्टिप्लाई कर देजिए उपर नीचे तो 100 अपॉन 2 इन्टू 10 टू पावर बिल्कुल सही जवाब जी 50 micromolar is the right answer. Next question, among the reagent, among the reagent which of the following combinations will not break the disulfide bond in the immunoglobulin molecule? इन में से कौन रियेजेंट है जो कि डाइसलफाइट बॉन को ब्रेक नहीं करते हैं जी, ऐसी, SDS कभी डाइसलफाइट बॉन को ब्रेक करता है क्या, जो लोग ये कभी भी डाइसलफाइट बॉन को ब्रेक नहीं करता नहीं करता है डाइसलफाइड बॉंड को नहीं यह करता है मेथियूनीन इस अमीनो एसीड मेथियूनीन तो खुद अमीनो एसीड है जी वो क्या ब्रेक करेगा वेचारा तो आप खुद सोचो कि R and S will be the right answer समझ में आरी बात यह ही होगा क्योंकि SDS एनाइनिक रियेजेंट है अगर मैं हाप स्लुटे बात करूं तो स्लुटे होगा हो यह होगा because SDS is anionic reagent, यह एक anionic reagent है, यह disulfide bond को break नहीं करता, वो beta-marcaprothenol होता है, और methionine is an amino acid, ठीक है, methionine जो है, वो क्या है, वो एक amino acid है, ठीक है, यह amino acid है, तो यह कहां से break करेगा, ठीक है, clear है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं, question number this, 12, match of the following question, protein illusion के बारे हम बात करते हैं, ठीक है, illusions, बात करता हूँ, proton ion के उपर कौन करेंगे, proton ion यानि पी एच के उपर बात हो रहा है, तो पी एच के उपर कहां पर जाएगा, फिर उसके बार दी, ए, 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 ठीक है, that is diethyl, amino ethyl के बात की जा रही है, answer क्या होना है, initial, NTA column, NTA column किस के लिए यूज होता है, NTA column की बात करता हूँ, histidine, his tag के बारे में सुना हुआ है, his tag, अगर मैं बात करूँ नहीं, six his tag यूज करते हैं, ठीक है, six his tag, अगर मैं purification की बात करूँ, तो that is what the six his tag use करते है, they use the NTA column for the purification, इसके अलावा, अगर मैं आप से बात करूँ, H+, H+, का मतलब क्या है, PI, PI का मतलब क्या है, Isoelectric Focusing, इसको एक और नाम से जाना जाता है, जिसको बोलते है, Chromato Focusing, जिसको कि इन्होंने ये लिखा हुआ है, that is what Chromato Focusing, अगर आप इतना भी बता लोग होगे, यहां पर देखो, हुआ हिस टैक जो है, P, Q जो है, 4th से मिलना चाहिए, Q 4th से, S में मिलना, B में, और आपके मिलना है, A में, Q 4th है, और S जो होना चाहिए, वो 3rd से मिलना चाहिए, 2nd से, 2nd से मिलना चाहिए, Chromato Focusing में, तो आ गया पहला answer, is it clear, तो आप इस तरीके से relate करके, निकाल सकते हो, जी, next question, question number 13, the which of the following is not a neurotransmitter, कों सा है, जो neurotransmitter नहीं है, histidine, odd one out, सीधे सीधे answer देखके बता सकते हो, दो number का question, आप खुद देखो, कैसा गंदा सा question, दो number में दे रहा है, ठीके, C नहीं होगा, D होगा, जी, histidine होगा, histamine नहीं होगा, सुजाता जी, ठीके, गंदा सा question है, ये, ये तो गंदा सा question है, ऐसा मन से खुद निकलता है, छी, इतना गंदा सा question, that is exactly, histidine is amino acid, that is not the neurotransmitter, ये क्या है, ये amino acid है, ठीके, ये amino acid है, ये amino acid है, ठीके, ये amino acid है, not a neurotransmitter, क्लियर जी, चलिए, great, question number 15, question number 15 भी इसी तरीके का question है, which of the following reaction mechanism drives the conversion of the low energy 3-phosphoglycele dehyde to the high energy phosphate 1-3-bisphosphoglyce rate, ठीके, ये आपको use करते हैं, तो इस पारे में अगर मैं बात करो, तो क्या होना चाहिए answer, that is what, अभी ये question, 2019 में आया था, उल्टा करके पूछा था, substrate level phosphorylation कहा था, देख रहे हो, repetition का level, अभी एक साल भी नहीं हुआ है, एक साल भी नहीं हुआ है, उठा के उल्टा करके पूछा हुआ है, तो this is definitely substrate level phosphorylation, आप लोग बता रहे हैं, अच्छा, which of the following reaction drive the conversion of three phosphorylation to high energy 134, ठीक है, आप देखने कोशिस करिएगा कि यहाँ पर क्या है, oxidation coupled with the anhydride burn formation, substrate level phosphorylation होगा का है, यहाँ पर, phosphate increase हो रहा है, जो लोग C answer दे रहो, phosphate increase हो रहा है, decrease नहीं हो रहा है, इस चीज़ को समझो, energy कहां से चाहिए, इस चीज़ में जो energy आता था, वो आपका उल्टा करके पुछा इन्होंने question को, आप लोग confuse कर जा रहे हो, answer क्या होना चाहिए, इसका answer होना चाहिए, क्यों क्यों क्योंकि 3 PGL से, 3 PGL से जो बनता है, 1, 3, 2, PGL, phosphate diseraldehyde, इसके लिए चाहिए था, H3PO4, बताया गया था, यह चाहिए होता है, यहाँ पर यूज करने के लिए, ठीके, B होगा, आप पूछीट होगा, क्योंकि इन्होंने पूछा कि आप question देखो, कि conversion of low energy 3 PGL से, high conversion 3 से, 1, 3 चाह रहा है, तो वो phosphoration थोड़ी होगा, यहाँ पर phosphate चाहिए इसको, क्योंकि 2 phosphate बन रहा है, तो phosphate रिलीज नहीं हो रहा, phosphate बन रहा है, इसको phosphate की input चाहिए, तो वो यहाँ से आता है, is it clear, तमझ में आ गया कि आप गलत करें थे आप लोग, चलिए, भूप के आप लोगों,